So hello everyone and आज के इस वीडियो के सेशन से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारा एक न्यू प्लेलिस्ट। इस प्लेलिस्ट में हम लोग बात करेंगे कि अगर आपने अपना बैचलर्स बी फार्म हो या फिर फार्म डी हो इंडिया से कंप्लीट किया है एंड आप लोग फॉरेन कंट्रीज में अपना मास्टर्स करना चाहते हो, आइदर वो यूएस में हो या फिर कनाडा में हो या फिर यूके में हो, जो टॉप pharmacy स्कूल्स हैं उनके कोर्सेज के बारे में क्या कौन-कौन से बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ है, कौन-कौन से यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन इंडिया के स्टूडेंट्स को लिया जाता है, एडमिशन प्रोसेस क्या होता है and what are the career opportunities after completing your masters from this foreign universities if you are a graduate from India. तो इन सभी के बारे में हमारा ये प्लेलिस्ट होगा। तो ये जो पार्ट है प्लेलिस्ट का, मतलब स्टार्टिंग वाला वीडियो का, ये मैं इसीलिए बता रहा हूँ इस वीडियो के क्योंकि ये फर्स्ट वीडियो है और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वाले वीडियो को आप लोग शेयर करो एज मच एज पॉसिबल। मुझे अच्छा अगर रिस्पॉन्स मिले तो मैं इस सीरीज़ को उतना जल्दी जल्दी कंटिन्यू करूंगा, क्योंकि अभी this is the time for the admission. Admission time अभी स्टार्ट होने वाला है। जितने भी स्टूडेंट्स इस ईयर फोर्थ ईयर में हो, थर्ड ईयर में हो, तो आप सबको अभी से पता लगेगा कि जो भी इंटरेस्टेड हो मास्टर्स, आइदर आप लोग मास्टर्स करोगे रेगुलेटरी अफेयर्स में या फिर फार्मास्यूटिकल साइंस में या फिर फार्म डी करोगे आगे जाके अगर क्लिनिकल सेक्टर में एंटर करना है, या फिर आप लोग फार्माकोलॉजी में करोगे, फार्मा केमिस्ट्री में करोगे, एमएस या फिर एम, जो भी एम फार्म है या फिर रेगुलेटरी अफेयर्स में अलग से होते हैं या फिर फार्म डी करोगे, तो सभी के बारे में डिटेल्स मैं इस वीडियो में बताऊंगा। पर्टिकुलरली हम लोग बात करेंगे आज University of Southern California के बारे में, ठीक है। फर्स्ट हमारा इस सीरीज का फर्स्ट कॉलेज है आउट ऑफ फॉरेन कंट्रीज में, University of Southern California, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखो। ओके, तो this is the official website. अब उसके अंडर जो pharmacy का स्कूल है, ओके, इस pharmacy स्कूल का नाम है Alfred E Mann School of Pharmacy and Pharmaceutical Science under the USC University of Southern California. As you can see, this is the official website of this college और इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने कहा, वीडियो में स्टार्टिंग देखने स्टार्ट करने से पहले ही सब लोग अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप्स है, जितने भी अपने पेजेस है, व्हाट्स फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, जहाँ जहाँ भी हो सकता है वीडियो को शेयर कर दो एंड सबको बता दो कि हमारे चैनल से Being Pharmacist से एक न्यू सीरीज स्टार्ट होने वाला है। तो जितने भी आपके फ्रेंड्स, अपने दोस्तों फॉरेन कंट्रीज़ में अपना मास्टर्स करना चाहते हैं एंड आपने आपसे कभी कहा हो कि अगर कोई ऐसा चैनल या फिर कोई भी ऐसे वीडियोज़ मिले जो ऐसे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे to how to do the masters from foreign countries after completing your graduation of B pharmacy from India और फार्म डी फ्रॉम इंडिया, तो आप उनको बता दीजिए कि हमारा चैनल वो स्टार्ट कर रहा है, ठीक है, राइट। तो this is the official website. हम लोग यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। तो हम लोग पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से प्रोग्राम्स यहाँ पे अवेलेबल है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे जो होते हैं बी फार्म, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। फॉरेन में जाओगे तो फॉरेन में जो ग्रेजुएशन का डिग्री है वो होता है डॉक्टर ऑफ pharmacy और फार्म डी जिसको बोला जाता है, राइट। तो अगर आपने बैचलर्स कंप्लीट कर लिया है तो आपको मास्टर्स करना होगा। अगर आपको क्लिनिकल pharmacy या फिर क्लिनिकल या हॉस्पिटल सेक्टर में एंट्री करना है अंडर द यूएस और एनी अदर कंट्री, तो वहाँ पे आपको बी फार्म का कोई वैल्यू नहीं है, आपको अगेन आपको करना होगा वहाँ पे फार्म डी। तो आप लोग अगर क्लिनिकल या फिर हॉस्पिटल या फिर रजिस्टर्ड Pharmacist वहाँ पे जाना चाहते हो तो आपको डॉक्टर ऑफ pharmacy करना होगा। लेकिन अगर आप लोग मास्टर्स करना चाहते हो एंड मास्टर्स लेवल का जॉब करना चाहते हो बी फार्म करने के बाद, तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सबसे पहले तो है regulatory and quality science graduate programme. यहाँ पे पहला कोर्स हमारा ये है। इसके अंडर क्या मिलेंगे आपको, MS in regulatory affairs, जैसे इंडिया में होता है सिमिलरली, बट हम लोग यहाँ पे यूएस रेगुलेटरी सिस्टम के बेस पे करेंगे। सेकंड है MS in medical product quality. Third course है हमारा MS in management of drug development, okay, MS in regulatory requirement, और यहाँ पे एक सर्टिफिकेट प्रोग्राम है, ये एमएस नहीं है। नीचे ये हो गया हमारा regulatory and quality science related. अब pharmaceutical and health related, pharmaceutical health related सबसे पहले है pharmaceutical economics and policy, MS in health care decision, progressive MS है, MS in biopharmaceutical marketing है, यहाँ पे है। क्लिनिकल pharmacy रिलेटेड, जो अगर क्लिनिकल सेक्टर में मास्टर्स करना चाहते हो तो क्लिनिकल सेक्टर वालों के लिए है MS in clinical and experimental therapeutics, progressive MS है सिमिलरली, एंड पीएचडी है यहाँ पे। Okay, now coming to the other some post graduate programs, तो यहाँ पे फेलोशिप्स है, कुछ रेसिडेंटशिप प्रोग्राम्स है, कुछ सर्टिफिकेट अगर आप लोग कोर्स करना चाहते हो तो वो भी है, ग्रेजुएट सर्टिफिकेट है एडवांस pharmacy प्रैक्टिस में, हेल्थ केयर डिसीजन एनालिसिस में, तो बहुत सारे कोर्सेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे मोस्टली। एंड इस कॉलेज में Indian students and all the international students are eligible to apply. कैसे अप्लाई प्रोसेस है, अप्लाई प्रोसेस पे हम लोग बात करेंगे। एंड कुछ जॉइंट कोर्सेज भी है, जॉइंट डिग्री प्रोग्राम मतलब जहाँ पे आपका B pharm and M pharm जो बैचलर्स एंड मास्टर्स है वो साथ में होते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक है USC master of addiction science etcetera. अब देखो फॉरेन बेस्ड यूनिवर्सिटीज़ में हमारे इंडिया जैसा नहीं होता, वहाँ पे कोर्सेज का नाम थोड़ा सा अलग होता है, डिग्रीज एम एस होते हैं, राइट, जैसे कि हमारे यहाँ पे एम फार्म होते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा सिस्टम अलग होते हैं। तो अब ये मिनिमम आइडिया आपको होगा ही अगर आप लोग फॉरेन जाने के लिए इंटरेस्टेड हो। तो हम लोग यहाँ पे एडमिशन के सिलसिले में बात करें अभी, तो यहाँ पे फार्म डी एडमिशन है, department of pharmaceutical and health economics, department of pharmacology and pharmaceutical science, तो कोई भी एक ले लेते हैं जिसमें भी आप लोग इंटरेस्टेड हो उस हिसाब से आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे MS in molecular pharmacology and toxicology, जैसे हमारे यहाँ पे है MS in pharmacology and toxicology, similarly वहाँ पे है molecular pharmacology and toxicology. Similarly यहाँ पे हमारे जैसे एम एस इन फार्मास्यूटिक्स होते हैं, वहाँ पे होते हैं MS in pharmaceutical science. तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये सारे कोर्सेस यहाँ पे लाइक ऑफर किया जा रहा है। तो हम लोग कोई भी एक ले लेते हैं, फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी को ही यहाँ पे ले लेते हैं। तो जैसे कि कोर्स के बारे में आप लोग देख सकते हो, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, यहाँ पे एप्लीकेशन डेडलाइन है, तो एप्लीकेशन डेडलाइन आप लोग देख सकते हो। अब एडमिशन का क्राइटेरिया क्या है, ओके, पहले तो grade point average GPA, minimum GPA of 3.0 is required. अब ये जीपीए जो होता है वो यूएस के स्कूल्स के बेसिस पे होता है। तो यहाँ पे हम लोगों के लिए क्या है वो हम लोग आगे बात करते हैं। यहाँ पे कोई ग्री नहीं चाहिए for all student, the GRE test is not required. अब नॉर्मली फॉरेन जाने के लिए एक तो ग्री देना होता है और एक इंग्लिश टेस्ट देना होता है। लेटर ऑफ रिकमेंडेशन चाहिए, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। The letters from faculty knowledgeable about the students ability and capability are required. तो तीन लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मोस्टली हर एक इंस्टीट्यूट में ही लगेगा अगर आप लोग फॉरेन जाना चाहते हो। English language proficiency test for international applicants, क्योंकि हम लोगों का फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश नहीं था इंडिया में या फिर नहीं है, तो हम लोगों को कोई भी एक इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट चाहिए या फिर स्कोर देना होगा, आइदर वो टोएफल हो या फिर आईलेट्स हो, 6.5 से ऊपर चलेगा band. Okay right, research and professional experience, अब ये मैंडेटरी नहीं है, मतलब अगर आपका कोई थीसिस पेपर, मतलब मास्टर्स में, बैचलर्स में कोई कोई रिव्यू आर्टिकल निकालते हैं, है ना, तो इस तरीके का होता तो अच्छा होगा। कोई मैनुस्क्रिप्ट उसका पब्लिश हुआ है या फिर कुछ भी रिव्यू आर्टिकल पब्लिश हुआ है, ऑफिशियल ट्रांसक्रिप्ट, ट्रांसक्रिप्ट मतलब आपके जितने भी सारे टेंथ टू ग्रेजुएशन मार्कशीट्स हैं वो सारे आपको यहाँ पे लाइक वैलिड कराना होगा, ठीक है। फाइनेंशियल एड यहाँ पे है। अब यहाँ पे एडमिशन कैसे लेना है, सिंपल आपको यहाँ पे अप्लाई जो नाउ यहाँ पे देख रहे हो आप लोग, इस अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना आपको। यहाँ पे एक इंक्वायरी आप लोग डाल सकते हो, इंक्वायरी डाल के अपनी डिटेल्स देकर वहाँ से एडमिशन काउंसलर आपको कॉल करेंगे, तो आप उनको आपका क्वालिफिकेशन, आप कहाँ से हो, कैसे एडमिशन आप ले सकते हो, सारा कुछ बता सकते हो। तो आपका जो रिक्वायरमेंट्स होगा वो सारा कुछ आपको बता दिया जाएगा। तो रिक्वायरमेंट यही सारा है, ऐसा कुछ नहीं है खास, but still the details will be share with you. Okay, requirement of degree compliance, यहाँ पे अलग से सेक्शन दिया है, requirements for the degree competition. तो यहाँ पे यूनिट्स कितने, रिसर्च कितने, थीसिस कितने, ये सारा कुछ आप लोग देख लेना। ये कोर्स के बारे में और डिटेल है, तो हम लोग कोर्स के बारे में डिटेल में नहीं जा रहे यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे मोस्टली बात करेंगे एडमिशन कैसे होगा। तो मैंने बता दिया आपको, वहाँ से कॉल आएगा, आप लोग सारा कुछ पूछ लेना स्टिल। बट येस, जैसे कि मैंने कहा यहाँ पे ग्री नहीं चाहिए तो एक अच्छी बात है, मैक्सिमम जगह पे ग्री चाहिए होता है, ठीक है। लेकिन जो चाहिए यहाँ पे वो है इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट। अब ये आप सभी को पता होगा कि बाहर कहीं भी जाओ आपको इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट कोई भी एक आइदर टोएफल और आईलेट्स कोई भी एक आपका अच्छा क्रैक होना चाहिए, एंड मिनिमम आपका सेवन, सेवन पॉइंट फाइव बैंड होगा तो अच्छा होगा, आईलेट्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। एंड मेरे हिसाब से आईलेट्स क्रैक करना थोड़ा ईजी है as compare to TOEFL, but both are like similar type of एक इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट होता है जो प्रोफिशिएंसी टेस्ट, तो ये आपको ऑब्वियसली देना पड़ेगा, अदरवाइज आप लोग एडमिशन नहीं ले सकते हो। तो ये, ये था हमारा आज का पहला video about first college USC Mann E Mann school of pharmacy. यहाँ ये कॉलेज काफ़ी हद तक अच्छा है एंड यहाँ पे जितने भी मैंने बताया फार्माकोलॉजी में मास्टर्स, फार्मास्यूटिक्स में masters, other regulatory affairs related कुछ कोर्स करना चाहते हो मास्टर्स, क्लिनिकल रिलेटेड करना चाहते हो, एज you wish आप लोग कुछ भी कर सकते हो यहाँ पे। यहाँ के सारे डिग्रीज का वैल्यू बहुत अलग है। And University of Southern California one of the top university in US actually. So Definitely you can try for this college and जैसे कि मैंने कहा ये तो बस फर्स्ट हमारा वीडियो था आज, तो एंड ये जो सारे वीडियोस बनाऊंगा ये सारे वीडियोस कुछ पेड प्रमोशन नहीं होगा, बस आपको इन्फॉर्मेशन देगा, हमारा मेरा पर्पस है, कोई पेड प्रमोशन नहीं, कुछ भी यहाँ पे प्रमोशन की बात नहीं हो रहा है। इन सारे कॉलेजेस का रिसर्च मैंने खुद किया है, कौन कहाँ पे कोर्सेस है, कौन इंडियन स्टूडेंट्स को अलाउ करते हैं एंड कहाँ पे ग्रीन नहीं लगता, कहाँ पे ईजी टू लाइक एडमिशन है एक्सेट्रा। ठीक है, वीडियो को शेयर कर देना, thank you so much. And अगर आपको ये सीरीज और आगे अच्छे अच्छे चाहिए वीडियोस जल्दी जल्दी तो कमेंट कर देना बस एक कि सर वीडियो हेल्पफुल था और बना दो, तो मोटिवेशन आएगा। ठीक है, थैंक यू सो मच.